बड़वाह महिश्वा रोड इस्टेद अग्रिसीन धर्मिशाला में दौर के चर्मरोग चिकित सक कनहिया पाटिदार द्वारा स्वास्त विभाग की परमीशन के बिना चर्मरोग शिवर का अजन किया गया था लेकिन इस शिवर में हंगामा होने के बाद उसे बंद करा दिय दरसल शिवर में मौके पर चिकित सक द्वारा लिखी गई दवाओं को एक कमपनी के मेडिकल एजनसी द्वारा शुलक लेकर मरीजों को उक्त दवाईयां दी जा रही थी जब इस बात की भनक इस्थानी मेडिकल विवसाईयों को लगी तो उन्होंने इसकी शिकायत इस्थानी अधिकारियों से की मौके पर पहुँचे अधिकारियों ने शिकायत सही पाते हुए न सिर्फ शिविर बंद करवाया बलकि मरीजों को दी जा रही दवाईयों का पंचनामा बना कर जब्त कर ली आवेदान ना दिया था जिसमें हम 57 मेडिकल वाले मुझूद थे जिसमें तेसिल्दार साफ बी एमो साफ और हमने अमारे सर जो ड्रग इस्पेक्टर है उनको भी इंफर्म कर दिया था उन्होंने बोला था कि यार आप देख लो फिर मैं देखता हूं मरीजों से जानकारी मिली की बिना पर्मूशन के शिवर लगा कर मरीजों का सशुलक उपचार करने के साथ किसी मेडिकल एजनसी द्वारा चिकिसक की परची पर लिखी दवाईयां मरीजों को दी जा रही थी चिकिसक कक्ष में डॉक्टर केल पाटीदार मरीजों का इलाज कर रहे थे सीबी एमो ने डॉक्टर पाटीदार से इस शिवर आयोजित करने संबंदित पर्मिशन मांगी लेकिन वह उपलब्द नहीं करवा पाए वह यह अधियर मार्टर तक उस महेंगी है कि यहाँ पे शिवर उत्दिश है कि जो यहां मरीज आए जो परेशान है नायब तेसितार रहूल सोलंकी ने भी मौगे पर पंचनामा बना कर दवाईयों की जबते की कारवाई की इस पूरे मामले में अधिकारों ने शिवर तो बंद करवा दिया लेकिन इस्थानी मेडिकल संचालकों की भी दबंगाई देखने को मिली अपनी बात रखते रखते शिकायत करता कई बार इस्थानी अधिकारियों पर ही भड़क गए व्यूर रिपोर्ट खबरबान न्यूस बढ़वा